नमस्कार दोस्तों, The Learner Point में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन करेंगे Rpsc 1st Grade का जो फर्स्ट पेपर है उसमें इतिहास है आपका जो पोर्शन, उसमें टोटल आपके पंद्रह प्रश्न आने हैं। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का रहेगा, टोटल अंक रहेंगे तीस। तो आज का टॉपिक रहेगा अपना पहला मौर्यकालीन कला और साहित्य। इसके सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इस वीडियो में करवाने की कोशिश करूंगा, तो आप ध्यान से इस वीडियो को देखना पूरा का पूरा। आपके कितने सही होते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इसके अलावा दोस्तों अपना Telegram Channel The Learner Point नाम से है, उसको भी आप ज्वाइन कर लेना। और उसके ऊपर दोस्तों डीपी अपने जो प्ले बटन है जो मिला था सिल्वर प्ले बटन, उसकी लगी हुई है, तो वो अपना ऑफिशियल चैनल है टेलीग्राम का। तो देखिए पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सबसे पहले कला के क्षेत्र में पक्की सामग्री का प्रयोग किया जाने लगा, गुप्त काल, मौर्य काल या कुषाण काल। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सबसे पहले कला के क्षेत्र में, सबसे पहले कला के क्षेत्र में पक्की सामग्री का प्रयोग किया जाने लगा, गुप्त काल, मौर्य काल, कुषाण काल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये किया जाने लगा था मौर्य काल के अंदर। मौर्य काल में ही दोस्तों सबसे पहले पक्की सामग्री का प्रयोग किया जाने लगा था, जिस प्रकार से पाषाण सामग्री का प्रयोग किया जाना। मौर्य काल से पहले दोस्तों कला के क्षेत्र में कच्ची सामग्री का प्रयोग होता था। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। जो राजप्रसाद है दोस्तों उनके बारे में ये कथन किसने कहा था कि इनको देवताओं और राक्षसों ने बनाया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो जल्दी से आप बताइए किसने कहा था इनके बारे में कि इनका निर्माण है, राजप्रसाद प्रसादों का निर्माण है वो राक्षसों व देवताओं ने किया है। तो बताइए, स्पूनर, एरियन, फायान या इनमें से कोई नहीं। तो ये कथन कहा था दोस्तों फायान ने कि देवताओं व राक्षसों ने बनाया है राजप्रसादों को, यानी बहुत ही भव्य और सुंदर राजप्रसादों का निर्माण हुआ था। तो फायान का मानना था कि मनुष्य तो इनको बना ही नहीं सकता, या तो देवताओं ने बनाया है या राक्षसों ने बनाया है। इसके अलावा जो स्पूनर है इन्होंने दोस्तों ये कथन कहा था कि हकमनी साम्राज्य, हकमनी यानी दोस्तों ईरान के पर्सिपोलिस के दारा के महलों के समान है यहाँ के जो राजप्रसाद है वो। एरियन ने कहा था दोस्तों कि मेसोपोटामिया के सुसा और एक बटना से साम्यता खाते हैं जो मौर्य काल के राजप्रसाद हैं वो। ये तीनों कथन आप ध्यान में रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। मौर्य काल में सबसे पहले पारिख, पारिख या नगर दीवार, पारिख या नगर दीवार कहाँ से मिली? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मौर्य काल में सबसे पहले पारिख या नगर दीवार है वो कहाँ से मिली है? बुलंदी बाग, पटना, पाटलिपुत्र या इनमें से कोई नहीं। तो बुलंदी बाग से मिली है दोस्तों, और बुलंदी बाग पाटलिपुत्र में पड़ता है। अगर बुलंदी बाग नहीं होता तो पाटलिपुत्र सही हो जाता। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा बुलंदी बाग से मौर्य काल में सबसे पहले पारिख या नगर की दीवार मिली है। ठीक है, और इसको दोस्तों स्पुनर महोदय ने खोजा था, और लकड़ी की समांतर दीवारें मिली हैं इसमें, और नाली सिस्टम भी मिला है, लोहे की कीलें इसमें प्रयोग हुई है। ठीक है, इसको वाटरप्रूफ बनाने के लिए, तो ये आप ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। इलाहाबाद में स्थित, इलाहाबाद में स्थित मौर्य साम्राज्य के संबंध में, इलाहाबाद स्थित अशोक का स्तंभ मौर्य साम्राज्य के संबंध में सूचना देता है। तो जल्दी से आप बताइए इसके बारे में। इलाहाबाद में स्थित, इलाहाबाद में स्थित अशोक का स्तंभ साम्राज्य के संबंध में सूचना देता है। चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त या चंद्रगुप्त द्वितीय। ये दोस्तों Rpsc 1st Grade 2011 में आया हुआ प्रश्न है। इलाहाबाद स्थित अशोक का स्तंभ साम्राज्य के संबंध में सूचना देता है, तो ये देता है दोस्तों समुद्रगुप्त के बारे में सूचना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा। निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? सांची मध्य प्रदेश से चार सिंह, ये थोड़ा समझा देता हूँ दोस्तों आपको मैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों स्तंभ और जो पशु आकृतियां मिली है जिनके ऊपर, तो उनका दोस्तों अपन को मिलान करना है। सांची का जो स्तंभ है ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। क्या यहाँ से चार सिंह थे, पशु आकृतियां थी। फिर देखिए संकीसा, संकीसा दोस्तों पड़ता है उत्तर प्रदेश में। क्या यहाँ का जो स्तंभ था उस पे हाथी मिला है, यानी हाथी का चिन्ह। रुमनदेई, रुमनदेई पड़ता है दोस्तों लुम्बिनी में। क्या यहाँ से वृषभ मिला है? फिर देखिए लोरिया अरेराज, ये लोरिया अरेराज दोस्तों बिहार में पड़ता है। क्या यहाँ से गरुड़ या मोर की आकृति मिली है? तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों सुमेलित नहीं है रुमनदेई, रुमनदेई दोस्तों लुम्बिनी से। यहाँ अश्व, अश्व की पशु आकृति मिली है, ध्यान रखना वृषभ की नहीं। और संकीसा दोस्तों एकमात्र स्तंभ है ऐसा जहाँ से गज या हाथी की आकृति मिली है, तो ये आप ध्यान में रखना, स्तंभ और पशु वाला। सांची का स्तंभ है ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, यहाँ से चार सिंह चार सिंह पशु आकृतियां मिली है। सारनाथ उत्तर प्रदेश में पड़ता है, यहाँ से भी चार सिंह की आकृतियां मिली है। कोल्हुआ बसाड ये वैशाली में पड़ता है दोस्तों, यहाँ से एकमात्र सिंह यानी एक सिंह की आकृति मिली है। फिर देखिए जो संकिसा उत्तर प्रदेश में पड़ता है, यहाँ से एकमात्र गज या हाथी की जो पशु आकृति मिली है। रुम्मिनदेई लुम्बिनी से अश्व की मिली है। कंगनी हल्ली से दोस्तों अर्धमानव की मिली है। लोरिया अरेराज से गरुड़िया मोर की मिली है। तो ये आप ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, इंडिका के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इंडिका के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है ये आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों, भारत में दास प्रथा नहीं थी, अकाल नहीं पड़ता था, भारतीय समाज को सात भागों में बांटा गया, इंडिका इंडिका में चंद्रगुप्त को एंड्रोकोटस कहा गया है। तो बताइए कौन सा कथन है वो सत्य नहीं है इंडिका के बारे में? तो देखिए दोस्तों बता देता हूँ, इंडिका की रचना की थी मेगस्थनीज ने। ये सेल्यूकस का राजदूत था मेगस्थनीज, और इसके अंदर कहा गया है कि भारत में दास प्रथा नहीं थी, बिल्कुल सत्य कथन है। और दोस्तों अकाल नहीं पड़ता था, ये भी सत्य कथन है। भारतीय समाज को सात भागों में बांटा गया, ये भी सत्य कथन है। इंडिका में चंद्रगुप्त को एंड्रोकोटस नहीं सेंड्रोकोटस कहा गया है, याद रखना सेंड्रोकोटस कहा गया है। पाटलिपुत्र को इसमें पोलीब्रोथा कहा गया है, तो ये आप ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? देखिए इधर देखिए दोस्तों रचनाएं दे रखी है, इधर रचनाकार दे रखे हैं। मुद्रा राक्षस की टीका ढूंढी राज, कथाश्रित कथासरित सागर सोमदेव, मृच्छकटिकम हेमचंद्र और व्रत कथा मंजरी क्षेमेंद्र। तो बताना है आपको इसका राइट आंसर। तो देखिए दोस्तों मुद्रा राक्षस की टीका ढूंढी राज ने लिखी थी, बिल्कुल सही है। कथा सरित सागर सोमदेव ने लिखा था, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद देखिए दोस्तों मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम है ये दोस्तों किसने लिखा था? मृच्छकटिकम हेमचंद्र ने नहीं लिखा मृच्छकटिकम, ये लिखा था क्षुद्रक ने। किसने? क्षुद्रक ने। फिर है व्रत वृहत कथा मंजरी, व्रत कथा कथ, कथा मंजरी ये दोस्तों क्षेमेंद्र की रचना है, तो ये आप ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा, अर्थशास्त्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? अर्थशास्त्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? अर्थशास्त्र एक राजनीतिक ग्रंथ है, अर्थशास्त्र में पंद्रह अभिकरण, एक सौ अस्सी प्रकरण, पाँच हजार श्लोक हैं। अर्थशास्त्र में मौर्य काल का कहीं नामोल्लेख नहीं किया गया है, इसका संबंध कौटिल्य से है। तो कौन सा कथन सत्य नहीं है यानी असत्य कथन है वो आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों, अर्थशास्त्र के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। तो अर्थशास्त्र की रचना की थी कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य ने। और अर्थशास्त्र का दोस्तों जो मूल स्वरूप है वो नहीं मिलता है। अर्थशास्त्र है इसकी दोस्तों पांडुलिपियां श्याम शास्त्री थे उनको मिली थी, उसके आधार पर दोस्तों 1909 में श्याम शास्त्री ने इसका प्रकाशन किया था। तो ये बात आप ध्यान में रखना। और इसकी पांडुलिपियां श्याम शास्त्री को मिली थी। और अर्थशास्त्र है ये एक राजनीतिक ग्रंथ है, रचनाकार आपको पता ही है दोस्तों कौटिल्य, विष्णुगुप्त, चाणक्य मैंने बता दिया। और इसका संकलन किसने किया था, पांडुलिपियों का संकलन करके और अर्थशास्त्र का नौ सौ उन्नीस सौ नौ के अंदर दोस्तों प्रकाशन किया था श्याम शास्त्री ने। और इसे दोस्तों मौर्यकालीन भारतीय समाज का दर्पण कहा जाता है। तो इसमें से कौन सा कथन असत्य है वो आपको मैं बता देता हूँ। ये असत्य है दोस्तों पंद्रह अभिकरण, एक सौ अस्सी प्रकरण, पाँच हजार श्लोक, पाँच हजार श्लोक नहीं छः हजार श्लोक, ठीक है, छः हजार श्लोक। बाकी सारे के सारे कथन सत्य है। अर्थशास्त्र में मौर्य काल का कहीं नामोल्लेख नहीं किया गया है, यानी किसी शासक और रचनाकार का इसके अंदर उल्लेख नहीं है। अगला प्रश्न देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। दीदारगंज पटना से प्राप्त चाम्रग्रहणी यक्षिणी मूर्ति को स्त्री रत्न किसने कहा? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। दीदारगंज पटना से प्राप्त चाम्रग्रहणी यक्षिणी मूर्ति को स्त्री रत्न किसने कहा? केपी जायसवाल, रामचरण शर्मा, विपिन चंद्रा, रोमिला थापर। तो इसका राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? केपी जायसवाल। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों आपके सामने स्क्रीन के ऊपर ये रहा। बारह बार से मिली चार गुफाओं, बारह बार से मिली चार गुफाओं में से कौन सी गुफा का निर्माण अशोक के पुत्र दशरथ ने करवाया? सुदामा, कर्ण चोपड़ा, लोम ऋषि या विश्व झोंपड़ी? तो जल्दी से आप बताइए, बारह बार से मिली चार गुफाओं में से कौन सी एक गुफा का निर्माण दशरथ ने करवाया? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए दोस्तों खालटिक की जो पहाड़ियां हैं ये बिहार में पड़ती है। खालटिक और नागार्जुन और बाराबार की पहाड़ियां ये बिहार में पड़ती है। यहाँ से सात गुफाएं मिली है, चार तो मिली है बाराबार से, बारह बार से, और दोस्तों तीन गुफाएं हैं वो नागार्जुन की पहाड़ियों से मिली है। नागार्जुन की पहाड़ियों से मिलने वाली तीन गुफाएं हैं दोस्तों गोपिका और इसके अलावा वधधिका और वहिका, ये तीन है। इनका निर्माण दशरथ ने करवाया, ध्यान रखना दशरथ ने। जो नागार्जुन की पहाड़ियों से तीन मिली थी, गोपिका, वधिका, वहिका, इनका निर्माण दशरथ ने करवाया था। और जो बारह बार से चार गुफाएं मिली है उसमें से दोस्तों बता देता हूं आपको, सुदामा का निर्माण है सुदामा, इसका अशोक ने, कर्ण चोपड़ा का अशोक ने, यानी कर्ण चौपार दोस्तों, विश्व झोंपड़ी का अशोक ने, लोम ऋषि का निर्माण दोस्तों अशोक के पुत्र दशरथ ने करवाया था। तो ये था दोस्तों अपना टॉपिक मौर्यकालीन कला व साहित्य। इसमें से दोस्तों जितने महत्वपूर्ण प्रश्न थे मैंने अंदर से निकालने की कोशिश की है और प्रश्नों को नए स्वरूप के अंदर भी निर्मित करने की कोशिश की है। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताना। इसके अलावा दोस्तों अपना Telgram Channel है उसको आप ज्वाइन कर लेना, The Learner Point नाम से अपना Telgram Channel है और उस Telgram Channel के ऊपर दोस्तों आपको अपने यूट्यूब की जो प्ले बटन है उसकी फ़ोटो मिलेगी, तो वो आपको ज्वाइन करना है, आप ज्वाइन कर लेना। और अपना चैनल है दोस्तों इसको आप सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।